दोस्तों बात करने वाले हैं एक बहुत ही शानदार गवर्नमेंट वैकेंसी निकल के आ चुकी है। जी हाँ दोस्तों, ये वैकेंसी जो है डिफेंस सर्विसेज स्टाफ कॉलेज के द्वारा निकाली गई है और ये देख सकते हैं इसका जो है ऑफिशियल नोटिफिकेशन इनके ऑफिशियली वेबसाइट पे जारी किया गया। आप यहाँ पे आएंगे ना, ये देखिए गवर्नमेंट की वेबसाइट है D S S C dot G O V dot in, recruitment वाले पेज पे आएंगे तो यहाँ पे आपको देखिए direct recruitment click here to download, देख रहे हैं ना। तो ये वैकेंसी जो है इनके ऑफिशियली वेबसाइट पे भी जारी कर दिया गया है और आवेदन भी शुरू कर दिया गया। इसमें कई तरह के पोस्ट हैं। अगर आप दसवीं पास हैं, बारहवीं पास हैं तो आप यहाँ पे फॉर्म को भर सकते हैं। इसमें जो है ldc जैसे पोस्ट है, स्टेनोग्राफर जैसे पोस्ट है, cook है, एमटीएस जैसे पोस्ट है, driver जैसे पोस्ट है। तो कई तरह के अलग अलग पदों वैकेंसी निकाली गई है। तो आइए जानते हैं इस भर्ती के बारे में कि क्या है, कैसे फॉर्म भरना है और सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, सब चीज़ हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको बताते हैं कि आपको नोटिफिकेशन कैसे डाउनलोड करना है। तो देखिए नोटिफिकेशन डाउनलोड करने के लिए आपको डायरेक्ट ही आ जाना है इस वेबसाइट पे। ये ऑफिशियली वेबसाइट है, गवर्नमेंट की वेबसाइट है और यहाँ नोटिस वाले सेक्शन पे आएंगे तो यहाँ पे आपको जो इस वैकेंसी के बारे में एक पीडीएफ मिल जाएगा। और ये वैकेंसी डिफेंस सेक्टर की है, मतलब डिफेंस लाइन की वैकेंसी है, तो ज़बरदस्त वैकेंसी ये होने वाली है। तो चलिए हम इसे क्या करते हैं, डाउनलोड कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स हमने नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लिया है और यहाँ पे देखिए सबसे ऊपर में लिखा हुआ है डिफेंस सर्विस स्टाफ कॉलेज, यानी एक एक कॉलेज है और इसी कॉलेज में वैकेंसी निकाली गई है। गवर्नमेंट कॉलेज है जो डिफेंस सर्विसेज स्टाफ के कॉलेज है। अब यहाँ पे बोला गया कि 2 सितंबर 2023 से फॉर्म फिलअप स्टार्ट है, 23 सितंबर 2023 तक आप फॉर्म को भरेंगे। अब ये जो कॉलेज है वो कहाँ पे है, तो तमिलनाडु में है। और यहाँ देखिए लिखा हुआ है इसका एड्रेस नीलगिरीज, ये पिन कोड दिया हुआ है। तो आपका जो जॉब लोकेशन होने वाला है वो आपका तमिलनाडु में इस स्थान पे होने वाला है। इतना आपको समझ में आ गया। अब यहाँ पे देखिए बोला गया कि ग्रुप सी टाइप की वैकेंसी निकाली गई है और आप जो है ऑफलाइन मोड में फॉर्म को भरेंगे, क्योंकि यहाँ पे जो वैकेंसी है वो है सब ऑफलाइन, मतलब आपको फॉर्म भर के भेजना है। सबसे पहले बोला गया है कि कितने तरह के पोस्ट हैं, उसका सैलरी क्या है और कहाँ कहाँ कितनी सीटों को रिजर्व किया गया, एज क्या चाहिए। तो देखिए सबसे पहले स्टेनोग्राफर ग्रेड सेकेंड की वैकेंसी है, लेवल 4 की सैलरी है, 4 पदों वैकेंसी है, अठारह सत्ताईस वर्ष उम्र सीमा बोला गया है। ldc की वैकेंसी है, लोअर डिवीजन क्लर्क की, लेवल 2 की सैलरी है, 7 पदों वैकेंसी है और ये सिर्फ 12वीं पास के लिए वैकेंसी है। इसमें अठारह सत्ताईस वर्ष की उम्र सीमा बोली गई है। उसके वजह से driver की वैकेंसी है, 5 पद है इसमें, लेवल 2 की सैलरी यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। अब देखिए ये जो सैलरी बोला गया ना, इसमें डी ए पी ए वगैरह ऐड होगा ना तो आपका सैलरी अच्छा खासा बनता है। अगर मान लीजिए हम यहाँ पे बात करें ldc के जो सैलरी के बारे में, तो ldc का जो सैलरी बनेगा फ्रेंड्स जो है लगभग लगभग आपका जो है 28 से 30 हज़ार के आसपास सैलरी बनेगा। तो अच्छी वैकेंसी होती है इस तरह की। और एक गवर्नमेंट होता है, परमानेंट होता है, 4 साल वाला नहीं होता है, ये परमानेंट जॉब होता है। इसकी वजह से सुखानी की वैकेंसी है, 1 पद है। fireman के जो है 16 पद है, इसमें अठारह सत्ताईस वर्ष उम्र सीमा बोला गया, इसमें 2 साल एक्स्ट्रा बोला गया। और driver में भी अठारह सत्ताईस वर्ष है और यहाँ पे सुखानी में अठारह से पच्चीस वर्ष की उम्र सीमा बोली गई है।
Cook यानी खाना बनाने के लिए तीन वैकेंसी है, अठारह से पच्चीस वर्ष की उम्र सीमा है। इसके वजह से टेक्निकल अटेंडेंट की वैकेंसी है, इसमें भी आपको अठारह से पच्चीस वर्ष उम्र सीमा बोला, एक पद है। एमटीएस की वैकेंसी है जो आपके सात पद रहने वाले हैं। लेवल वन की सैलरी आपको देखने को मिलेगा। इन लोग का भी सैलरी स्टार्टिंग जो है पच्चीस हज़ार के आसपास बनता है। जी हाँ दोस्तों, ज़्यादा का अंतर नहीं रहता है। देख रहे हैं ना, लेवल वन की सैलरी है जो कि यहाँ पे बेसिक सैलरी बताया गया, डी ए पी ए वगैरह अलाउंसेंस ऐड होगा तो पच्चीस हज़ार के आसपास बनेगा। तो ये जो है इतने तरह की वैकेंसी निकाली गई है। अब आप उम्र सीमा देख लिए, सैलरी देख लिए, कितने तरह का पोस्ट है और कितना पद है आप देख लिए। अब क्वालिफिकेशन की बात करते हैं तो अगर आप स्टेनोग्राफर के लिए फॉर्म भरना चाहते हैं तो बारहवीं पास बोला गया है और आपको जो है स्किल टेस्ट जो होगा वो दस मिनट प्रति वर्ड के हिसाब से आपका रहेगा, मतलब अस्सी वर्ड पर मिनट, दस मिनट डिक्टेशन बोला जाएगा, उसको steno में आपको लिखना है और फिर उसको जो है टाइपिंग भी करना है, ट्रांसक्रिप्शन भी करना है। तो हिंदी और इंग्लिश दोनों बोला गया है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके बाद ldc के पोस्ट है जिसमें बारहवीं पास बोला गया है। स्किल टेस्ट में आपका टाइपिंग होता है जो कि आपका पैंतीस वर्ड पर मिनट इंग्लिश में या तीस वर्ड पर मिनट हिंदी में। तो हिंदी इंग्लिश किसी भी भाषा में आप टाइपिंग जानते हैं तो आप जो है दे सकते हैं। यहाँ पे दस मिनट आपसे टाइपिंग कराई जाएगी स्किल टेस्ट में। अब यहाँ पे जो है driver की वैकेंसी है, इसमें बारहवीं पास बोला गया है और आपको जो है ड्राइविंग लाइसेंस हेवी वाला बोला गया है और दो साल का एक्सपीरियंस बोला गया है। इसकी वजह से सुखानी की वैकेंसी है, आपको बारहवीं पास बोला गया है और गुड सेलिंग नॉलेज आपको होनी चाहिए, दो साल का एक्सपीरियंस भी बोला गया है। इसके बाद से यहाँ पे अगला जो पोस्ट है वो है fireman. तो fireman में आपको फिजिकल की रिक्वायरमेंट होती है। अब यहाँ पे मैट्रिक पास आप हैं तो आप इस वैकेंसी के लिए फॉर्म को भर सकते हैं और आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस भी बोला गया है कि आपको मैंडेटरी है और सर्टिफिकेट भी आपको होनी चाहिए मेंटेनेंस का सिक्स मंथ का, कि आपको maintenance first aid fire fitting appliances वगैरह के बारे में आपको जो है फायर पंप ये सब का सर्टिफिकेट मतलब ट्रेनिंग आपके पास होनी चाहिए और फिजिकली फिट होने चाहिए, जिसमें बोला गया है कि वन ईयर का एक्सपीरियंस जिनके पास इस ट्रेड में fireman में तो उनको ज़्यादा वरीयता मिलेगा। लेकिन यहाँ पे हाइट भी बोला गया एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर मिनिमम हाइट होनी चाहिए और यहाँ पे 2.5 सेंटीमीटर रिलैक्सेशन भी होगा जो एसटी कैटेगरी से आता है। चेस्ट जो है इक्यासी दशमलव पाँच से पचासी होना चाहिए, वजन पचास के जी से कम आपका नहीं होनी चाहिए मिनिमम। यहाँ पे आपका जो दौड़ होता है वो सब बोला गया है, इंडोर्समेंट टेस्ट, तो आपको जो है कैरी करना है ए मैन, जो कि आपको एक आदमी को कैरी करना है। Fireman लिस्ट ऑफ इतना केजी टू डिस्टेंस ऑफ इतना मीटर विथ 96 सेकेंड, मतलब जो है इतना केजी को जो है डिस्टेंस लेकर जाना है आपको एक सौ तिरासी मीटर तक छियानवे सेकेंड में। क्लियरिंग करना है इतना आपको सत्ताईस टू दशमलव सात metre wide ditch landing on both feet और क्लाइंबिंग करना है, रस्सी चढ़ना है तीन मीटर। इसकी वजह से cook की जो वैकेंसी है इसमें आपको बारहवीं पास के साथ साथ दो साल का एक्सपीरियंस बोला गया है, या जो है आईटीआई में आपके पास कुकिंग का सर्टिफिकेट है तो भी आप इसके लिए फॉर्म भर सकते हैं।
अगली वैकेंसी है टेक्निकल अटेंडेंट के लिए। इसमें भी आपको आईटीआई बोला गया कि इस ट्रेड में आपको जो है मैकेनिकल ऑपरेशन में आपको आईटीआई होनी चाहिए। दसवीं के साथ साथ आपके पास एक्सपीरियंस है तो भी फॉर्म को भर सकते हैं। अब आती है एमटीएस। एमटीएस में सिर्फ और सिर्फ दसवीं पास है तो आप वैकेंसी के लिए फॉर्म को भर सकते हैं। अब इसमें सिर्फ मैट्रिक, इसमें कोई एक्सपीरियंस वगैरह नहीं बोला गया, तो ये वैकेंसी है। बाकी एज लिमिट यहाँ पे बोला गया कि आपका जो उम्र की गणना की जाएगी वो तेईस सितंबर 2023 तक की जाएगी। तो जो भी अठारह से सत्ताईस है या अठारह से पच्चीस है आप देख लेंगे और जो एज की गणना किया जाएगा एज कैलकुलेटर से आप इतने तारीख को कैलकुलेट करेंगे। अब बात आती है एज में छूट के बारे में। तो एज में छूट मिलता है ओबीसी को फाइव सॉरी थ्री ईयर्स और एससी एसटी को पाँच साल का छूट यहाँ पे रहेगा। डिपार्टमेंटल एम्प्लॉय है तो चालीस वर्ष तक है तो वो फॉर्म भर सकता है। लास्ट डेट फॉर्म भरने का तेईस सितंबर है। हाउ टू अप्लाई, सबसे इंपॉर्टेंट बात कि फॉर्म कैसे भरना है। तो जो भी एलिजिबल कैंडिडेट्स हैं वो जो है एबव पोस्ट के लिए फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं अपने क्वालिफिकेशन के बेस पे, अपने जो भी एलिजिबिलिटी है उसके बेस पे। अगर कोई सेंट्रल गवर्नमेंट पर्सन है फॉर्म भरना चाहते हैं तो एनओसी उनको लगेगा। एक्स सर्विसमैन है तो अपना जो है डिस्चार्ज सर्टिफिकेट वगैरह जो है अटैच करेगा। उसके बाद से फॉलोइंग डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पे बोला गया कि आपको अटैच करना है। जैसे कि यहाँ पे देखिए आपको अंग्रेजी में अच्छे से जो है जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो फिल करना है और उसको जो है उस पर फोटोग्राफ चिपकाना है, सेल्फ अटेस्टेड करना है और <clears throat> उसको क्या करना है आपको रखना है। इसका फॉर्मेट नीचे में दिया हुआ है, यहाँ देखिए ये आवेदन फॉर्म है। तो इसी को जो है बोला गया है कि आपको जो क्या करना है भरना है। तो यहाँ पे हाउ टू अप्लाई वाले सेक्शन में सबसे पहले बोला गया है कि आप जो क्या करेंगे एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करेंगे अंग्रेजी में और उसको जो है उस पर फोटो चिपकाना है। और यहाँ पे बोला गया कि एक्नॉलेज कार्ड है उसको भी आपको फिल करना है। तो नीचे में आएगा एक्नॉलेज कार्ड, ये फॉर्मेट एक आप प्रिंट करेंगे और उस पर फोटो चिपकाएंगे। इसके बाद से <clears throat> दसवीं का बारहवीं का मार्कशीट आप अटैच करेंगे। अगर आप दसवीं बेस पर फॉर्म भर रहे हैं तो केवल दसवीं तक का, और सर्टिफिकेट है, आईटीआई है, डिप्लोमा है, उसको भी आप अटैच करेंगे। ओबीसी, एससी, एसटी, ईडब्ल्यूएस है तो उसका सर्टिफिकेट आप अटैच करेंगे। विकलांग कोई है तो विकलांग सर्टिफिकेट भी अपना अटैच करेगा। एक्स सर्विसमैन है तो अपना जो डिस्चार्ज सर्टिफिकेट अटैच करेगा। अगर कोई बंदा फॉर्म भर रहा है fireman के लिए, driver के लिए, तो अपना जो है ड्राइविंग लाइसेंस को अटैच करेगा। तो जिस पोस्ट पे जो क्वालिफिकेशन बोला गया है, जो मिनिमम क्वालिफिकेशन है, वो सब आपको अटैच करना मैंडेटरी है। इसके बाद से बोला गया कि आपको सेल्फ एड्रेस एनवलप भी आपको अटैच करना है, जो 10 बाई 22 सेंटीमीटर का होना चाहिए और उस पर बाईस रुपये का पोस्टेज स्टाम्प भी आपको अटैच करनी है। तो इस चीज़ को विशेष ध्यान देंगे क्योंकि उधर से वो लोग Admit Card आपका भेजते हैं, तो इसीलिए लोग बाईस रुपये का जो है सेल्फ एड्रेस एनवलप। देखिए दो लिफाफा आपको लेना होगा, एक लिफाफा खाली रहेगा जिसपे बाईस रुपये का स्टम्प रहेगा और आपका यहाँ पे एड्रेस लिखा रहेगा, ठीक है।
दूसरा लिफाफा एक ऐसा होगा जिसके ऊपर आप जो है अच्छे से लिखेंगे application for the post of, जहाँ भेजने का एड्रेस है वो और आपका फॉर्म वाला एड्रेस, ठीक है। इसके अंदर आवेदन फॉर्म और जो एक्नॉलेजमेंट लेटर है वो भी अटैच करेंगे। ये जो 22 वाला स्टाम्प है इसको भी इसके अंदर रखना है और जो भी एसेंशियल डॉक्यूमेंट्स है वो सब आपको इसमें रखना है और इसी को क्या करना है, भेज देना है। समझ में आ गया ये भेजने का तरीका है। कहाँ भेजना है तो ये देखिए इसका जो एड्रेस है वो यहाँ पे दिया हुआ है। आप इसी एड्रेस पे जो है पोस्ट ऑफिस के माध्यम से आप भेजेंगे। ये नहीं कि आप जो है क्या करेंगे स्पीड पोस्ट से भेज देंगे, नहीं, आपको नॉर्मल साधारण डाक से जो है भेजना होता है। और एनवलप के ऊपर ये चीज़ बोला गया कि application for the post of, किस पोस्ट के लिए फॉर्म भर रहे हैं वो पोस्ट का नाम सबसे ऊपर में अप्लीके जो आपका एनवलप है उसके ऊपर रखना है। इतना आपको समझ में आ गया फॉर्म भरने का तरीका। अब यहाँ पे बोला गया है कि मोड ऑफ सिलेक्शन, आपका सिलेक्शन कैसे होगा। तो सबसे पहले आपका यहाँ पे जनरल इंटर रिटन एग्जाम होगा। जो भी कैंडिडेट्स यहाँ पे स्क्रूटनी होंगे, मतलब उनका फॉर्म देखा जाएगा कि सब चीज़ सही है कि गलत है क्या है, तो उस हिसाब से क्या करेंगे वो लोग जो है उधर से आपका Admit Card भेजेंगे। अब यहाँ पे Admit Card मतलब कॉल लेटर आएगा रिटन टेस्ट के लिए, जिसमें आपका रिटन टेस्ट का जो Syllabus है general intelligence, reasoning, numerical ability, general English, general awareness और ट्रेड में आपका टेस्ट होगा। जिस भी ट्रेड से फॉर्म भरेंगे उसके अकॉर्डिंग आपका टेस्ट होगा। और अंग्रेजी हिंदी दोनों लैंग्वेज में आपका जो है यहाँ पे रहता है क्वेश्चन। तो यहाँ पे बोला गया है। इसके बाद यहाँ पे अदर जो है इंस्ट्रक्शन वगैरह दिया गया है, आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं। और जो भी आपका टेस्ट होगा, स्किल टेस्ट होगा, वो सब जो है वेलिंगटन में ही होगा, मतलब जो इनका एड्रेस है जहाँ कॉलेज अवस्थित है वहीं पे होगा। तो आपको जो मैंने एड्रेस बताया इसी एड्रेस पे आपको जो है रिटन टेस्ट, ट्रेड टेस्ट सब चीज़ यहीं पे होने वाला है। तो ये फ्रेंड्स वैकेंसी आप समझ गए। अब बात आती है कि इसका जो है यहाँ पे एक्नॉलेज जो एडमिशन कार्ड है, ये देखिए इसको आपको अटैच करना है। सीरियल एक से दो फील्ड बाई द अप्लीकेंट, मतलब एक से छः तक इतना ही आपको भरना है और यहाँ फोटो चिपका के इस तरह से साइन करना है, ठीक है। बाकी ये रोल नंबर ये सब ये सब जो है वो लोग भरेंगे, आपको नहीं भरना, एक से छः तक ही भरना है। ये वहाँ का सिग्नेचर होगा, वो लोग सिग्नेचर करेंगे। तो ये अटैच रहेगा। इसके बाद से कॉपी को भी आपको अटैच करना है एक से छः तक भर के, बाकी आप जो है नहीं भरेंगे, छोड़ देंगे। और इसके बाद से ये ऑफिस यूज के लिए है, ये आपको अटैच करना है। ये ऊपर वाला जो है for the application for the post of, यहाँ पे आपका पूरा डिटेल्स रहेगा। ये ऊपर वाला में ये लोग ऑफिस यूज मतलब वो लोग यूज करेंगे, ठीक है। और यहाँ पे आपको फ़ोटो एक चिपकाना है, यहाँ पे अपना नाम, father name, date of birth भरना है, ईयर बताएंगे कब, ईयर मंथ डे बताएंगे कितना साल का आप हो गए हैं, कैटेगरी बताएंगे। अगर आप बोलिएगा तो मैं अलग से वीडियो ला दूंगा कैसे फॉर्म को भरना है, क्या प्रोसेस है, ठीक है ना। और यहाँ पे अपना एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, टेक्निकल टेक्निकल क्वालिफिकेशन जो भी है वो भरेंगे। कैपिटल लेटर में सारी चीज़ों को लिखना है, एड्रेस, आधार नंबर, ये सब आपको भरना है और इसी एप्लीकेशन फॉर्म को आपको अटैच करके लिफाफे के अंदर भेजना है। तो I hope आप लोग समझे होंगे इस वैकेंसी के बारे में। आपके मन में कोई भी डाउट से कमेंट है, कमेंट बॉक्स में पूछिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।